दिल्ली में भाजपा की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान प्रवक्ता जीवीएल नरसिम्हा राव पर जूता फेंका गया। भाजपा पार्टी दफ्तर में पार्टी प्रवक्ता और राज्यसभा के सदस्य जीवीएल नरसिम्हा भोपाल सीट से साध्वी प्रज्ञा सिंह को प्रत्याशी बनाए जाने पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और तभी हॉल में मौजूद एक शख्स ने जीवीएल पर जूता फेंक दिया। इस दौरान वहां पर मौजूद लोगों ने उस शख्स को पकड़ लिया और वह जूता फेंकने वाले व्यक्ति ने खुद को वकील बताया है। आपको बता दें कि भाजपा प्रवक्ता जीवीएल पर एक शख्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जूता फेंका।
Uh, this was a condemnable action on the part of uh, this was a condemnable action on the part of the Congress party.
भाजपा के कार्यकर्ताओं ने उस शख्स को पकड़ा तो उसने खुद को वकील बताया।
This is yet another attempt by another Congress-inspired uh, uh, person.
तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से जूता फेंकने के बाद भाजपा कार्यकर्ताओं ने उस शख्स को धर दबोचा
Condemnable act. Uh, this was a condemnable action on the part of. Uh,
और ये जूता तब फेंका गया जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में Sadhvi Pragya का नाम अनाउंस किया गया।
this was a condemnable action on the part of the Congress party. This is yet another attempt by another Congress-inspired uh, uh, person.
भाजपा की प्रेस conference के दौरान जूता फेंका गया और आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि उसके बाद भाजपा के कार्यकर्ताओं ने उस व्यक्ति को धर दबोचा। उस व्यक्ति ने खुद को वकील बताया है।
Condemnable act. Uh, this was a condemnable action on the part of. Uh,
तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं इस जूता कांड की तस्वीरें।
this was a condemnable action on the part of the Congress party. This is yet another.